Should you buy the new fireball equipment with your super medals? Last video में हमने देखा था कैसे आप लोग इस इवेंट को जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर सकते हो। अब इवेंट कंप्लीट करने के बाद आपके पास यहाँ पे आगे होंगे बहुत सारे मेडल्स जिनको आप लोग स्पेंड कर सकते हो काफी कुछ लेने के लिए। किन लोगों को अपने सारे के सारे सुपर मेडल स्पेंड कर देने चाहिए सिर्फ और सिर्फ एक चीज लेने के लिए, जो कि अपना नया fireball equipment है। किन लोगों के लिए टोटली ये वेस्ट रहेगा और किन लोगों के लिए भाई यहाँ पे ये बाद में लेना बेस्ट रहेगा, सारी चीजें इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं। सबसे पहले इसके आप स्टैट्स अगर देखोगे, जब आप इसे न्यूली अनलॉक करोगे तो आपको फोर टाइल्स का यहाँ पर एरिया डैमेज देखने को मिलेगा, पंद्रह सौ यहाँ पर इसका प्रोजेक्टाइल डैमेज है, जो कि मतलब कितना पूरे रेडियस में डैमेज पड़ेगा। एंड डीपीएस यानी हीरो का कितना डीपीएस इंक्रीज होगा इस एबिलिटी से, वो है ट्वेंटी वन का, जो कि बहुत ही कम लग रहा होगा देखने में। लेकिन जब आप इसको धीमे धीमे अपग्रेड करते जाओगे और मैक्स कर लोगे तो इतना यहाँ पे इसका यहाँ पे इंक्रीज होगा। एरिया ऑफ डैमेज इसका इंक्रीज होगा सिक्स टाइल्स तक, और प्रोजेक्टाइल डैमेज ऑलमोस्ट यहाँ पे मतलब थ्री टू फोर टाइम्स बढ़ जाएगा। डैमेज पर सेकंड भी almost same time three to two four times बढ़ जाएगा। तो ये आपको देखने को मिलता है fireball का टोटल यहाँ पे स्टैट्स मैक्स लेवल पे। अब ये छह टाइल्स का जो रेंज है कितना होता है यहाँ पे, अगर आप इसको समझना चाहते हो तो इस वाले अटैक में आप ये चीज़ बहुत ही अच्छे से देख पाओगे, क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो सारे इन्फर्नोस क्लियर हो गए और इस वाले रीजन में भी ऑलमोस्ट ये पूरा कंपार्टमेंट क्लियर हो गया। अब देखने में जितना ही अच्छा लग रहा है गाइस, अटैक्स के टाइम पे ये उतना ही ज़्यादा फेल भी हो जाता है। अब जैसे वार्डन वॉक में आप इस टाइप के अटैक्स करते हो, यहाँ साइड से स्टार्ट करते हो, तो वहां पे इस एबिलिटी का कोई यूज निकल के नहीं आता है। बहुत सारे अटैक्स जहां पे वार्डन का काम होता है सपोर्ट करने का, उनमें इसका कोई यूज निकल के नहीं आता है। अब जैसे अपना जायंट गॉन्टलेट है गाइस, वो ना हर अटैक में ऑलमोस्ट काम कर जाता है, चाहे आप कोई सी भी अटैक स्ट्रेटजी यूज कर रहे हो, जायंट गॉन्टलेट ऑलवेज यहाँ पे काम करता है। तो इसलिए इसके इतने वर्सेटाइल होने की वजह से ये इक्विपमेंट मस्ट था लेना, सभी को लेना ही लेना पड़ा, और अभी भी लोग इसको जेम्स से ले रहे हैं। बाय the way Gems की बात हो रही है तो जस्ट लाइक अपना जायंट गॉन्टलेट अपने ट्रेडर शॉप में आया था जेम्स परचेस के लिए, ये अपना fireball equipment भी थोड़े दिनों बाद, थोड़े मंथ्स बाद अपना जो है जेम्स परचेस में अवेलेबल हो जाएगा। तो जैसे आगे चल के इसका कोई बहुत ही नेक्स्ट लेवल यूज निकल के आता है, इसमें कोई बैलेंस चेंज होता है, तो उस टाइम पे आप इसे वापस भी ले सकते हो। ऐसा नहीं है कि भाई ये कभी भी लौट के नहीं आएगा अपना जो ये fireball equipment है। अब गाइस जैसे कि मेरे एग्जांपल में आप देखो, मैं वार्डन की दोनों बुक्स यूज कर रहा हूं स्पैम अटैक के साथ, जहां पे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन है, because warden का जो सपोर्टिव रोल है उसमें दोनों बुक्स का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप भी कोई ऐसे अटैक स्ट्रेटजी यूज कर रहे हैं जहां पे जो हीरो इक्विपमेंट है जो मतलब उसी में यूज हो रहा है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो उसे आप fireball से रिप्लेस नहीं कर पाओगे। जैसे कि आप ये अटैक में भी देख रहे हो, मैंने यहाँ पे सेम स्ट्रेटजी में अपना दूसरी वाली बुक हटा के अपना जो है fireball डाल दिया। तो वहां पे आप देखो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे मिस आउट हो गई, जो कि हीलिंग वाला एबिलिटी था वार्डन का, जिससे वो सारे ट्रूप्स को हील करता था, वो मिस हो गया, जिस वजह से यहाँ पे ना ये अटैक फेल हो गया था। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है समझना कि जो आप अटैक कर रहे हो ना, ऐसा नहीं कि वहां पे कोई भी बुक को हटा के आप fireball को ऐड कर दो। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि किसी भी अटैक में काम नहीं करता। जैसे सुपर आर्चर ब्लिम्प हो गए, वहां पे इसका बहुत ही अच्छा यूज निकल के आता है। पहले की बिल्डिंग आप यहाँ पे अपने इस एबिलिटी से क्लियर कर दो, उसके बाद आपके सुपर आर्चर जो है वो कोर की वैल्यू क्लियर करेंगे। तो ऐसे टाइप के अटैक्स में इस एबिलिटी का यूज भी निकल के आता है। फिलहाल के टाइम पे जितनी भी स्ट्रेटजीज है उनमें से मोस्ट ऑफ में इसका यूज अभी नहीं है, कुछ ही स्ट्रेटजीज में इसका यूज अच्छा खासा निकल के आ रहा है। लेकिन टाइम के साथ जब प्रो प्लेयर्स लोग यहाँ पे को यूज करेंगे तो हो सकता है इसका यूज निकल के आ जाए। अब देखो भाई, अगर आपके पास जेम्स पहले से ही कम है तो इस इक्विपमेंट को अभी लेना सबसे बेस्ट रहेगा। चाहे उसे आप अपग्रेड मत करना, अपने ओर्स को अभी से इन्वेस्ट मत करना, लेकिन लेके रख लो, because वैसे भी अगर बाद में आएगा, अगर आपके पास जेम्स रहते ही नहीं है तो फिर आप बाद में भी इसे नहीं ले पाओगे। जिनके पास बहुत सारे जेम्स हैं और वो लोग अभी जो करंट स्ट्रैटेजी यूज कर रहे हैं वहां पे ऑलरेडी जो हीरो इक्विपमेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड आप लोग प्लान भी नहीं कर रहे हो किसी न्यू हीरो अटैक स्ट्रैटेजी को भी ट्राई करने का, तो ऐसे लोग इस हीरो इक्विपमेंट को भी यहाँ पे स्किप कर सकते हो। और बाकी जो यहाँ पे पैक्स है ना, ओर्स के पैक, अपने ग्लोई और शाइनी और, ये आप लेके करंट जो आपके स्ट्रैटेजी में हीरो इक्विपमेंट यूज होते हैं ना, उनमें आप लोग इनको स्पेंड कर सकते हो। तो और बाद में जब आपको अगर कहीं fireball की जरूरत पड़ती है तो आप लोग उसे जेम से तो ले ही सकते हो जब फ्यूचर में वो रिटर्न करेगा। और इलेक्ट्रो ड्रैगन वगैरह के अटैक्स में इसका यूज काफी ठीक ठाक निकल के आता है, क्योंकि आप लोगों को इलेक्ट्रो ड्रैगन अटैक्स में भी ऐसा कोई जरूरी नहीं कि दोनों ही बुक्स यूज करनी है या फिर रेड जेम को रखना है, तो उनमें आप इसको ले सकते हो अपनी सेकंड बुक को रिप्लेस करके या, या फिर लाइफ जेम को रिप्लेस करके। और कि अभी फ्यूचर में और भी हीरो इक्विपमेंट आने वाले हैं तो इस इसको ध्यान रखना, पूरे के पूरे ओर्स इस पर तभी स्पेंड करना जब आप एकदम श्योर हो कि आपकी स्ट्रेटजी में fireball का यूज निकल के आता है। बाकी आपके स्क्रीन पे भी दो और वीडियोस आ रही होंगी जिससे आप लोग देख सकते हो सबसे बेस्ट वैल्यू रिवॉर्ड्स क्या है इस अपने इवेंट के अंदर जो कि आप ले सकते हो fireball के अलावा भी। एंड साथ ही में how to complete this event अगर आपने अभी तक नहीं किया तो आप इस वाली वीडियो को भी देख सकते हो। मैं आपसे मिलता हूं अगली वीडियो में गाइस, तब तक के लिए keep clashing and peace out.